एता तो हुनू पता लग्या होना कि 12 मी कलास वालेंदा नतिजा केहा गया आवा कि 24 जुनू आएगा ते 10 मी कलास वालेंदा नतिजा आएगा उनती जुनू एहे जड़ी खबर सीगी आपानू केने दिती सीगी अजीत निउस्पेपर वाले आने मौर्निंग दे विच अठ ब कि 19 अनुसार सिख्या बोर्ड वलो बार्मी शिरेणी दिया प्रिख्यामा दिया उत्तर पत्रियां दे मुलंकन दा कम मुकमल करके अंक नतिजा त्यार करन वाली कंपनी नू पेजे जा चुके हन ठीक है ते बार्मी शिरेणी दी पास फॉर्मुले सबंदी बोर्ड दे उच अधिकारिया वलो बिचार चर्चा उपरंत एक दो दिन चे फैसला ले लिया जावेगा ठीक है बहुती इंपॉर्टेंट लाइन है कि पासिंग फॉर्मुले दे वारे ठीक है जी जड़े बोर्ड दे उच अधिकारी ने उना वलो एक दो दिन दे विच जड़ा हैगा फैस ख़ा है तक जड़े हैगे अब है दस्मी कलास वाले या जड़े उत्तर पत्रीया यानिकी तो हड़े अंसर शीट अधिकार पूरे चेक नहीं होए हैँ तो अध्यक्या पूरी चेकिंग कंप्लीट हो जुगी जुगी येसली दोस्तो तो अधिक तो अधिक व्यों नतिज्या कहा गयावा कि आजूगा ठीक है अजीत अखवारवल्या वलो एहें कहा गयावा बाकि अगर दोस्तों एक तो हनु इंपोर्टेंट है को हो लाइन दास दिना कि अगर इना ने कावी गल कहिया कि जिड़ा है कि अगर कोई तक्निक की समस्या नहीं आई यह मैं तो हन इनहें कि हभा जड़ है अपने सकत्तर है गए उन नहीं कहावा कि अगर पंजाब ओड़नु कोई तक्निक की समस्या ना आई ता जड़ी डेट में तो हनु दसीया जो कि अजीत अफ़ारवाले ने दसीया तो ननटिज्या आजयेगा अगर पोई तक्निक की समस्या आ गई ता रिजल्ट लेट भी हो सकता भा ठीक है जी ता एही ही होने दोस्तों प्रे करेओ गौड़नूं कि जड़े है गया तकनिकी समस्य है कोई टेकनिकल प्रोबलम ना आवे पंजाब होडनूं ता जो फिर जड़ा तो आड़ा रिजल्ट है जड़ी डेट में तो हनूं दसिया अहां जड़े न्यूस पेपर देवे चाहिया चोवी तरीक तरीक इस तरीक नूं ही नतीज़ा आज वे ठीक है एहे खबर जिरूर आरे सीगी सीब्यारतियां दे लई कि उना दे लई एक पहला खबर आरे सीगी कि ती रेशियो सत्तर दा वेटेज दा सिस्टम लगेगा फि पासिंग फार्मुला किस तरह दोएगा या निकी 50-50 होवेगा या 3 रेशियो सत्तर दोएगा या फिर 100% वेटेज दे जाओगी हर एक टरम नूं तरम 1 नूं भी 100% वेटेज ते टरम 2 नूं भी 100% वेटेज एता हजे तक CBSC ने भी डिसीजन नहीं लिता पंजाब ओर दा ब कि इनू 3% वेटेज दे देंगे ते इनू 70% वेटेज दे देंगे इस तरह दे होया ता फिर जेड़े विद्यार्थे ने टरम 1 दे विच महनत किती सी ओना दा मूल नहीं पाऊगा ते जिड़ना ने टरम 2 दे विच महनत किती सी कि ओना दा फिर बहुत ही मतलब confusing जा हो जू ठीक है जिनने जिनने महनत किती है उस कोडिंग होना दे मार्क से कल्कुलेट किते जाने चाहिए है ताह एक काहँ देख सा देऊं कि जेड़ा पासिंग फॉर्मूले दे रिगार्डिंग यानि के क्रिटेरिया ऐसी गा एदे विचे ए भी काफी प्राणा नोटिस है एदे परंतु जेड़े है ठीक है जी तो आड़े जेड़े रिटन पेपर ते तो आड़े प्रेक्टिकल अते असेस्मेंट पाके तो आड़े सो दे विचो ठीक है तेती परसेंट जेड़े है प्रतिशत तेती परसेंट अंक प्रापत करना लाजमी होवेगा ठीक है बस अर्थे ने टर्म 1 आते टर्म 2 दी धिती प्रिख्या विच बी परतिशत अंक प्रापत किते जान, ठीक है? यानि कि दोस्तो दसमी वालाय आंद लई एथे गाल कही गईया कि जड़े है गया उन्हानूं बी परसेंट मार्क्स चाहिद देया, ठीक है? ठीक है? ठीक है, ठीक है? ठीक है एक आले थे important हा थियोरी दे विच पास होन देले दोस्तों तो हनु मैं तवर पास ता नहीं कहा साथ है दे मिनिमम माँक्स दोस्तों तो हनु बी परसेंट लेके ओना पुगा दसमी कलास वाले आनु ठीक है बी परसेंट दे according एथे एह रूला बट दोस्तों सो दे विच्चों लाले कहा बाकी जड़ा हो गया जाली लेक्ती दे विच भी 30 % चाहिए दाया धस्ट प्रियोगी दे विच भी दोस्तों तो हनु 30 % मा AGPlus बनूगा ऊस्तों बाद एने कहाबा कि जड़े तो अड़े प्रयोगी दे विच्छ भी तो अनु थेत्ती परसेंट मार्क्ष चाही दे हम ठीक है जी तो हनु 100 दे विच्चों भी ठीक है जी जिड़े बार्मी वाले है गया उन्हानु भी 100 दे विच्चों किन्ने माक्स चाहिदे हन तेती परसेंट यानि कि तेती माक्स चाहिदे हन ठीक है पास हुन देले असेस्मेंट प्रैक्टिकल बगएरा मिला के ते एही सेम दोस्तों बा काफी ज़्यादा प्राणा है पंजाब स्कूल सिख्याबूर ने काफी टाइम पहला ही जारी किता हुए सीगा तो जिनान वह जेता कि समझ नहीं आया है मैं फिर रोनानों तास दिना चोना कि जड़े दसमी क्लास वाले हन इथे बी परसेंट दा की मतलब है बी परसेंट द सीसी दे अंक जूडन गे ठीक है अगर तो आड़े बी परसेंट मार्कस नहीं होए ठीक है जी टरम वन अते टरम टू नू मिला के एक सब्जेक्ट दे विच्च तो आड़े बी परसेंट मार्कस होने चाही दे हन अगर नहीं होए ता फिर दोस्तों तो आड़े प्रियोगी की तोडे जडे है गया लिखती प्रिख्छा देविच ते प्रयोगी प्रिख्छा देवििच बार्मी क्लास वाले यह तीके जी ते उस तो बाद की है देविच की तो अटे 100 देविच तो आटे भी फिरी तुसी पास होंगे एहे जड़ा प्रेस नोटा आया सीगा पंजाब स्कूल सिख्या बोड़ दा काफी जदा पुराणा है उन्हाने यह देविच यह दस आ सीगा हुन जड़ा दोस्तों कहा रही है कि एक दो दिन देविच कोई पासिंग फर्मूला दसंगे अगर पंजाब स्कूल सिख्या बोड़ इस नूँ चेंज इता नहीं करूगा मेरे अकॉर्डिंग क्योंकि एन्हानने पहला कह देता बता हो यह ही होगा अगर पंजाब स्कूल सिख्या बोड़ कोई चेंजेस कर दावा कि नहीं कर दावा बाकि मिन्नू नहीं लागता कोई चेंजेस करूगा नॉर्मल ही जिन्ने तो आड़े मार्क्स टरम 1 देविच आये होगे तरम 2 देविच जिन्ने आये सिगे उन्हानू एड करके असेस्मेंट तो प्लस कर देती जाओगी अगर कोई किसे सब्यक्ते बीच हो प्रैक्टिकल सीगा तो आड़ा ठीक है जी उसदे निम्बर भी तो आड़े उसदे बीच एड करके टोटल कर देता जाओगा तै इस तरह तो आड़ा नतीज आओगा मिन्न तो आड़ा विद्यार्थे आड़े फारम आ चुके हैं उन्हान देले डेट दोस्तों देख साथियों कि पंजमी अटमी वाले आड़े सप्लिमेंटरी प्रिख्या ठीक है ओहो जुलाई दे विच करवाई जा रही है ठीक है जी ते जड़ा है तो आड़ा पूरे पाठकरम देविचो कराई जाएगी होने कोई टर्म हुआना ते टर्म टूता सिस्टम नहीं रहेगा पूरे पाठकरम देविचो प्रिख्या कराई जाएगी ते जुलाई देविच पेपर होनगे ते पंदरा तरीक तो लेके पच्छी तरीक ते विच बेच तुसी फारम अपना पर देविच ठीक है दोस्तो आही अपडेट सीगी बाकि कोई फरदर अपडेट जेस आड़ेकोल कोहज देथा तो हनू जुरूर दसांगे बाकि अगर तो आड़ेकोल कोई क्वेरी है तो सी मेनूं इस्टाग्राम ते मेसेज कर साथ देव इस्टाग्राम दा आईडी दा लिं देविचे दिता है वाई ओके दोस्तो